हेलो स्टूडेंट्स, आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ होंगे और अच्छे से अपनी पढ़ाई भी कर रहे होंगे। तो चलिए अब हम नए पाठ की ओर बढ़ेंगे और जो हमारा नया पाठ है, जो हम शुरू करने जा रहे हैं, वो है सर्वेश्वर दयाल सक्सेना द्वारा रचित मानवीय करुणा की दिव्य चमक। तो सर्वेश्वर दयाल सक्सेना इसके लेखक हैं इस पाठ के। तो पाठ शुरू करने से पहले मैं कक्षा दसवीं का जो आपका रिवाइज्ड सिलेबस, जो नया सिलेबस अभी आया है, जो उन्होंने चैप्टर्स कुछ डिलीट किए हैं, उसके बारे में बता दूं। तो फटाफट से आप निशान लगा लें कि ये ये चैप्टर्स नहीं आएंगे, मतलब परीक्षा में नहीं पूछे जाएंगे। वैसे आपको बता, हमने बताना है कि इस इस पार्ट में या इस कविता में क्या था, वो पढ़ाने के लिए भी सीबीएसई ने कहा है। हालांकि इनमें से कोई प्रश्न परीक्षा में नहीं पूछा जाएगा। तो जो पार्ट नहीं आएंगे परीक्षा की दृष्टि से, मतलब इम्पोर्टेंट नहीं है, तो उनको आप निशान लगा लें। <clears throat> काव्य खंड में देखिए देव, ठीक है, इनका नहीं आएगा। जयशंकर प्रसाद, ठीक है, आत्मकथ्य ये कविता भी नहीं आएगी। नागा अर्जुन की यह दंतुरित मुस्कान और फसल, ये भी नहीं आने वाली। और गिरजा कुमार माथुर की छाया मत छूना, ये भी नहीं। और मंगलेश डबराल का संगतकार कविता, ये भी नहीं आएगी। गद्य खंड में देखेंगे आप, गद्य खंड में देखिए चौदह, पंद्रह, सोलह और सत्रह, है ना। तो यानी ये लास्ट के फोर चैप्टर्स हैं, ये नहीं आएंगे। कौन कौन से? एक कहानी यह भी मन्नू भंडारी द्वारा रचित, और स्त्री शिक्षा के विरोधी कुतर्कों का खंडन, ये नहीं आएंगे, ठीक है। एक कहानी ये भी, ये भी नहीं है। स्त्री शिक्षा के विरोधी कुतर्कों का खंडन, ये भी नहीं है। नौबत खाने में इबादत, ये भी नहीं है। और संस्कृति, यह भी नहीं है, ठीक है। तो ये भी नहीं आने वाले। और कृतिका में, कृतिका में आपका यही ढैया झूलनी हैरानी हो रामा, ये नहीं आएगा पाठ। और मैं क्यों लिखता हूँ, ये पाठ भी नहीं आएगा। बाकी व्याकरण में वही है जो हमारे चार टॉपिक थे व्याकरण में। तो व्याकरण में हमारा रचना के आधार पर वाक्य भेद, ठीक है, वाच्य और आपका पद परिचय, साथ ही साथ आपका रस, ये चार ही टॉपिक थे। रचना के आधार पर वाक्य भेद, वाच्य, पद परिचय, रस, ये वैसे ही हैं, इनमें कोई बदलाव नहीं है। तो ये आएंगे, ठीक है।
और जो आपका घ खंड जो राइटिंग टास्क का जो होता है है ना, घ खंड जो लेखन भाग, उसमें थोड़ा बदलाव किया गया है। उसमें यह है कि निबंध लेखन आता था पहले दस अंक का, अब अनुच्छेद लेखन आएगा इसी साल के लिए अभी जो बदलाव किया इन्होंने। अनुच्छेद लेखन पाँच नंबर का अस्सी से सौ शब्दों में लिखना होगा। आ, बाकी पत्र आएगा, ठीक है, औपचारिक अनौपचारिक दोनों ही पढ़ने हैं। विज्ञापन आएगा जो पच्चीस से पचास शब्द में लिखना होता है विज्ञापन में। और संदेश लेखन आपको नया ऐड हुआ है। संदेश लेखन शुभकामना पर, पर्व या त्योहारों एवं विशेष अवसरों पर दिए जाने वाले संदेश, ये तीस से चालीस शब्द में लिखना होता है। तो ये पूरे आपके बीस अंक हो गए। पाँच नंबर अनुच्छेद लेखन के, पाँच नंबर पत्र के, पाँच विज्ञापन के और पाँच ही संदेश लेखन के, ठीक है। तो ये हमारा जो सिलेबस था वो मैंने आपको बता दिया कि कौन-कौन से चैप्टर नहीं आएंगे, कौन-कौन सा नया कुछ ऐड हुआ है, तो इसको आप ध्यान में रखते हुए अपनी पढ़ाई करेंगे। तो चलिए पाठ शुरू करते हैं। सर्वेश्वर दयाल सक्सेना द्वारा रचित हमारा मानवीय करुणा की दिव्य चमक। तो पहले लेखक के बारे में जान लें। तो देखिए, यह है सर्वेश्वर दयाल सक्सेना जी हैं और इनका जन्म हुआ 1927 में जिला बस्ती उत्तर प्रदेश में हुआ। उनकी उच्च शिक्षा इलाहाबाद विश्वविद्यालय से हुई। वे अध्यापक, आकाशवाणी में सहायक प्रोड्यूसर, दिनमान में उप संपादक और पराग के संपादक रहे। सन उन्नीस सौ तिरासी में उनका आकस्मिक निधन हो गया, मतलब अचानक उनकी मृत्यु हो गई। सर्वेश्वर बहुमुखी प्रतिभा के साहित्यकार थे। वे कवि, कहानीकार, उपन्यासकार, निबंधकार और नाटककार थे। सर्वेश्वर की प्रमुख कृतियाँ हैं, जो इन्होंने लिखी हैं वो प्रमुख कृतियाँ इनकी हैं काठ की घंटियाँ, कुआनो नदी, जंगल का दर्द, खूंटियों पर टंगे लोग, ये कविता संग्रह है। और पागल कुत्तों का मसीहा, सो, सोया हुआ जल, ये उपन्यास है। लड़ाई, ये कहानी संग्रह है। बकरी, ये नाटक है। और भौं भौं खौं खौं, बतूता का जूता, लाख की नाक, ये बाल साहित्य है। बाल साहित्य बच्चों के लिए, ठीक है। तो और साथ ही साथ ये चर्चे और चरखे, उनके लेखकों का, उनके लेखों का संग्रह है। खूंटियों पर टंगे लोग पर उन्हें साहित्य अकादमी का पुरस्कार भी मिला है। तो ये सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की पहचान मध्यवर्गीय आकांक्षाओं के लेखक के रूप में की जाती है। तो मध्यवर्गीय जीवन की महत्वाकांक्षाओं, सपनों, संघर्ष, शोषण, हताशा और कुंठा का चित्रण उनके साहित्य में मिलता है। सर्वेश्वर जी स्तंभकार थे और चर्चे और चरखे नाम से दिनमान में जो स्तंभ लिखते थे, उसमें बेबाक सच कहने का साहस दिखता है। उनकी अभिव्यक्ति में सहजता और स्वाभाविक स्वाभाविकता है। तो ये इनके लेखन की कुछ प्रमुख कृतियाँ जो हमने देखी और अब जो ये पाठ है हमारा मानवीय करुणा की दिव्य चमक तो सार रूप में उसको हम जान लें कि इस पाठ में वो क्या कहना चाह रहे हैं। विशेष रूप से उन्होंने किसके ऊपर ये लिखा है पाठ। तो ये एक वैसे संस्मरण है। तो संस्मरण स्मृतियों से बनता है। संस्मरण क्या है? यादें, है ना? संस्मरण जो पुरानी यादें हैं तो ये किससे बनता है? संस्मरण स्मृतियों से बनता है। जो यादें होती हैं, उनसे बनता है। और स्मृतियों की विश्वसनीयता उसे महत्वपूर्ण बनाती है। फादर कामिल बुल्के पर ये पाठ किसके ऊपर केंद्रित किया है उन्होंने? मानवीय करुणा की दिव्य चमक। ये फादर कामिल बुल्के के ऊपर इन्होंने लिखा है। तो फादर कामिल बुल्के पर लिखा सर्वेश्वर का यह संस्मरण इस कसौटी पर खरा उतरता है। अपने को भारतीय कहने वाले फादर कामिल बुल्के जन्मे तो बेल्जियम यानी यूरोप के रैम, रैम्स चैपल शहर में, जो गिरजों, पादरियों, धर्मगुरुओं और संतों की भूमि कही जाती है। परंतु उन्होंने अपनी कर्म भूमि बनाया किसे? भारत को। ठीक है, वैसे तो वो मतलब क्रिश्चियन थे, है ना, तो वो पादरी थे, ठीक है, जिसको फादर कहते हैं ना, धर्मगुरु फादर कहते हैं चर्च में जो होते हैं। तो वो उन्होंने क्या किया, वो वैसे तो उस भूमि पर जन्म लिया कहाँ पर, बेल्जियम या यूरोप में, लेकिन उन्होंने कर्म भूमि किसको बनाया, भारत को, यानी कि भारत में रहकर उन्होंने काम किया। फादर बुल्के क्या थे, संन्यासी थे, परंतु पारंपरिक अर्थ में नहीं। मतलब सन्यासियों की भी एक सीमाएँ होती हैं, ठीक है, उनके लिए भी एक नियम बने होते हैं कि किन से वो रिश्ता रख सकते हैं, ज़्यादा लोगों से रिश्ता नहीं रखना, किसी से ज़्यादा मेल मिलाप नहीं, बस भगवान से अपना मन लगाना, इस तरह से कुछ उनके नियम होते हैं। लेकिन वो वैसे नहीं थे, वो संन्यासी तो थे परंतु पारंपरिक अर्थ में नहीं। सर्वेश्वर का फादर बुल्के से अंतरंग संबंध था। तो ये सर्वेश्वर दयाल फादर कामिल बुल्के के साथ रहे हैं, इसलिए उन्होंने ये उनके बारे में ये लिखा है।
तो वो अंतरंग संबंध था जिसकी झलक हमें इस संस्मरण में मिलती है कि किस तरह से उनके घर आया जाया करते थे और कैसे उनसे आ, मेल मिलाप रखते थे। तो लेखक का मानना है कि जब तक रामकथा है, इस विदेशी भारतीय साधु को याद किया जाएगा तथा उन्हें हिंदी भाषा और बोलियों के अगाध प्रेम का उदाहरण माना जाएगा। ठीक है तो चलिए अब हम पाठ शुरू करते हैं। मानवीय करुणा की दिव्य चमक। अच्छा मानवीय करुणा की दिव्य चमक तो मानवीय करुणा क्या है? मनुष्य के मन में पैदा होने वाली दया। ठीक है, मानवीय क्या है? मनुष्य के मन में पैदा होने वाली दया। ठीक है तो दया भाव रखने वाले वो उनकी दिव्य चमक। तो ये पाठ है, दिव्य यानी महान, अलौकिक। ठीक है तो मानवीय करुणा मनुष्य के मन में पैदा होने वाली दया की महान और अलौकिक चमक। ठीक है, ये बन गया पाठ का मतलब। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। फादर को जहरबाद से नहीं मरना चाहिए था। ठीक है, फादर किसको बोल रहे हैं? कामिल बुल्के को कह रहे हैं फादर। ठीक है, उनको किससे नहीं मरना चाहिए था? उनको जहरबाद से नहीं मरना। तो जहरबाद क्या है? ये एक बीमारी है जिसे गैंग्रीन या एक तरह का जहरीला फोड़ा आप कह सकते हैं जो कैंसर का रूप ले लेता है। ठीक है, तो जहरबाद से नहीं मरना चाहिए था। तो यहाँ जहरबाद यानी गैंग्रीन या उस जहरीले फोड़े से नहीं मरना चाहिए था जिसने उनके शरीर में जहर फैला दिया। जिसकी रगों में दूसरों के लिए मिठास भरे अमृत के अतिरिक्त और कुछ नहीं था, उसके लिए इस जहर का विधान क्यों हो? तो लेखक कहते हैं कि फादर कामिल बुल्के सभी पे इतनी दया करने वाले, इतनी मिठास भरी उनकी बातें सब पर आ, मतलब जैसे एक जादू सा कर देते थे, मतलब सबसे प्यार से मिलकर वो रहते थे, इतने प्रेम भाव उनके अंदर था सबके लिए, तो उनके लिए जहर का विधान क्यों? तो भगवान ने उनको ऐसे जहरबाद से क्यों मारा? ठीक है, तो उनकी मृत्यु नहीं होनी चाहिए थी, ऐसा लेखक कहते हैं। यह सवाल किस ईश्वर से पूछें? कह रहे हैं ये अब किस भगवान से पूछें कि ऐसे व्यक्ति की जिसके मन में सबके लिए प्रेम हो, ऐसे व्यक्ति को ऐसी बीमारी से क्यों मारा गया या क्यों मरे वो इस ऐसी बीमारी से? तो किस ईश्वर से पूछें, प्रश्न कर रहे हैं वो। प्रभु की आस्था ही जिसका अस्तित्व था, अस्तित्व यानी जीवन, प्रभु की आस्था, प्रभु पर उनका और विश्वास था, उनके ऊपर आस्था थी, ठीक है, वही उनका जीवन था। तो ये वो कहते हैं, लेखक कहते हैं कि प्रभु की आस्था जिसका अस्तित्व था, किसका? फादर कामिल बुल्के का, ठीक है। वह देह से की इस यातना की परीक्षा उम्र की आखिरी देहरी पर क्यों दे? वो कह रहे हैं जब वो भगवान के साथ इतना उनका आ, मतलब भगवान से उनका इतना जुड़ाव, लोगों के लिए इतना प्रेम, तो वह देह, देह यानी शरीर, तन, ठीक है, कि इस यातना की परीक्षा उम्र के आखिरी देहरी पर क्यों, यानी कि उम्र के आखिर पड़ाव में जब आ, वो मतलब बूढ़े हो चले थे, तब क्यों ऐसी बीमारी से उनको मारा गया, क्यों मरे वो ऐसी बीमारी से? एक लंबी पादरी के सफ़ेद चोगे से ढकी आकृति, सामने है गोरा रंग। ये देखिए, इस तरह के जब भी पंक्तियाँ हम पढ़ते हैं, अब हम फादर कामिल बुल्के के बारे में पढ़ रहे हैं कि वो दिखने में कैसे थे, तो प्रश्न कैसा आता है कि फादर कामिल बुल्के का रेखा चित्र प्रस्तुत कीजिए। तो रेखा चित्र जब प्रस्तुत करते हैं तो उत्तर यही होता है। देखिए कैसे थे वो, एक लंबी पादरी के सफ़ेद चोगे से ढकी आकृति, सामने है गोरा रंग, सफ़ेद झाई मारती भूरी दाढ़ी, नीली आंखें, बाहें खोल गले लगाने को आतुर। इतनी ममता, इतना अपनत्व इस साधु में अपने हर एक प्रियजन के लिए उमड़ता रहता था। मैं पैंतीस साल से इसका साक्षी था, यानी कि थर्टी फाइव ईयर्स से वो देख रहे थे, तो पैंतीस साल बहुत होते हैं, वो उनके साथ उनका जुड़ाव था। तब भी वह इस इलाहाबाद इलाहाबाद में थे और तब भी जब वह दिल्ली आते थे, मतलब उनके साथ उनका लगाव रहा, मिलना जुलना रहा। जब वो इलाहाबाद में थे तब भी उनसे मिलते रहते थे, दिल्ली आते थे तब भी। आज उन बाहों का दबाव मैं अपनी छाती पर महसूस करता हूँ। तो देखिए, आप कहेंगे फादर कामिल बुल्के का रेखाचित्र प्रस्तुत कीजिए, तो आप फटाफट उत्तर ये लिखेंगे, एक लंबी पादरी चोगे के सफ़ेद चोगे से ढकी आकृति, ठीक है, गोरा रंग है, सफ़ेद झाई मारती हुई भूरी दाढ़ी है उनकी, नीली आंखें हैं और बाहें कैसी हैं, जैसे गले खोल के, मतलब सबको गले लगाने के लिए उनकी बाहें जैसे हमेशा तैयार रहती हैं। तो आज भी वो उस चीज़ को महसूस करते हैं।
क्योंकि वो इतने सालों तक, पैंतीस साल तक उनके साथ रहे, ठीक है। तो आज केवल इतना सा आ, हम ये पैराग्राफ, ठीक है, एक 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 गद्य खंड करके पढ़ेंगे और उसमें से जितने प्रश्न बन सकते हैं उतने प्रश्न बनाएंगे। और साथ ही साथ अगर हम आ, उसको फटाफट करते जाएं, प्रश्नों के उत्तर ढूंढते जाएं, पढ़ते जाएं तो कोई मुश्किल नहीं आती है, है ना। तो देखिए पहला प्रश्न, केवल ये जो हमने पहला ये पढ़ा ना पैराग्राफ, ये केवल इतना महसूस करता हूँ तक, इसमें से जितने प्रश्न बन सकते हैं। तो देखिए पहला प्रश्न, फादर को किस अवस्था में जहरबाद की पीड़ा या रोग हुआ था? ठीक है, उनकी दो स्वभावगत विशेषताएं लिखिए। देखिए ऐसे प्रश्न आते हैं, ठीक है, फिर से सुन लीजिए। पहला प्रश्न कह रही हूँ, फादर को किस अवस्था में जहरबाद की पीड़ा या रोग हुआ था? उनकी दो स्वभावगत विशेषताएं लिखिए। दूसरा प्रश्न है, फादर की आकृति और स्वरूप का वर्णन कीजिए। देखिए अभी हमने किया था वर्णन, है ना। तीसरा है, फादर तथा लेखक के अंतर संबंधों की प्रमुख विशेषता लिखिए। अच्छा, अगला प्रश्न, और जितने प्रश्न बन सकते हैं उतने सुन लीजिए, फिर हम आप इसके उत्तर ढूंढेंगे और अगले वीडियो में हम इसके उत्तर पहले साझा करेंगे, फिर हम आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, चौथा प्रश्न, फादर की मृत्यु का कारण क्या था? लेखक ने ऐसी मृत्यु को अनुचित क्यों कहा है? ठीक है। पांचवा प्रश्न, पाठ और इसके लेखक का नाम लिखिए। हमेशा सबसे पहले जब भी पठित गद्यांश आता है तो पाठ और लेखक का नाम ज़रूर याद होना चाहिए। अगला प्रश्न है, फादर को जहरबाद से क्यों नहीं मरना चाहिए था? अगला प्रश्न, लेखक ईश्वर से कौन सा सवाल पूछना चाहते थे? और अगला प्रश्न है, बाहों का दबाव से लेखक का आशय क्या है? ठीक है, ये अंतिम प्रश्न है इस गद्य का। बाहों का दबाव से लेखक का आशय क्या है? तो ये कुछ प्रश्न मैंने आपको पूछे, आठ प्रश्न मैंने कहे हैं। इन आठों प्रश्नों के उत्तर आप देखो इस पैराग्राफ में से तो ढूंढने हैं, ठीक है, तो उनको आप ढूंढें, ठीक है। तो अगले वीडियो में फिर हम इन प्रश्नों के उत्तर साझा करेंगे और फिर हम आगे बढ़ेंगे। तब तक के लिए ठीक है, बाय एंड थैंक यू.